बारहवीं फेल मूवी आपने देख चुके होंगे और इस मूवी देखने के बाद अगर मनोज शर्मा जी की लाइफ आपको बहुत पसंद आया होगा तो आपके दिल में कहीं ना कहीं पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा सवाल उठा है, क्या मैं ips बन सकता हूँ? तो ips बनने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए और ips बनने की क्या-क्या फॉर्मेट होता है, उसी के वजह से ही ये वीडियो को बनाया गया है। आशा करूंगी कि इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और इसके बारे में अगर हम थोड़ा सा डिटेल्स में बताएं तो Endeavour Prep आपके लिए एक वन शॉट सोल्यूशन है, जो कि आप, अ, अगर पीसीएस के लिए मतलब स्टेट पीसीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे या UPSC के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे तो हमारे रेगुलर बेसिस पे बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, उनको फॉलो जरूर करिएगा। और हमारे डेली करंट अफेयर्स की मैगजीन भी आपको फ्री में मिलता है, डेली बाइलिंगुअल करंट अफेयर्स का पीडीएफ आपको फ्री में मिलता है। कहाँ पे? हमारे टेलीग्राम चैनल पे, आप वहां पे भी जुड़ना मत भूलिएगा। तो, आ, आज के ये जो सेशन है, ये सेशन उन्हीं बच्चों के लिए है जो अभी भी कंफ्यूज है कि भाई ips किसको कहते हैं, ips होना कैसा होता है, ips कैसे बनना होता है, ये सारी चीजों के बारे में आज हम खुलासा करने वाले हैं। तो बेसिकली अगर इस सेशन के बारे में बात करें, जैसे हमने शुरुआत में कही कि जैसे मनोज सर की लाइफ हमने देखा था ट्वेल्थ फेल मूवी या बारहवीं फेल मूवी में कि कैसे एक बहुत गांव का एक लड़का जो फेल करता है अपने ट्वेल्थ के एग्जाम में, वो कैसे ips बनता है। तो पहले ही आप सभी को बता दूं, आप कहीं से भी हो, अगर आपके दिमाग में कभी आया होगा कि आईएएस या ips बनना है तो उसी सोच से पीछे नहीं हटिएगा। Endeavour Prep के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो। आ, मैं ये आपको निश्चित करके बोल सकती हूँ कि हाँ, अगर आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि हम आपको होलसम गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे आपके जर्नी के थ्रू। अब देखो, ये जो ips officer होता है, ये इनका मौ-, मतलब ips का फुल फॉर्म होता है Indian police service officer, IPS officer, Indian police service officer. ये एक सिविल सर्विस का पोस्ट है जो भारत सरकार के एग्जीक्यूटिव ब्रांच का हिस्सा होता है। ips officer को UPSC यानी कि Union Public Service Commission के द्वारा हर साल Civil Service Examination के थ्रू सिलेक्ट किया जाता है। ips officer को All-India Services के अंदर रखा जाता है क्योंकि ये ऑफिसर किसी भी स्टेट में या सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए काम कर सकते हैं। This is why they are called the All India Service. जैसे कि आईएएस एक All-India Services है, आईएफएस एक All-India Services है और ips भी एक All-India Services होते हैं।
IPS officer की ज़िम्मेदारी होती है देश की सुरक्षा करना, जो आम जनता है उनकी सेवा करना और कानून व्यवस्था का पालन करना। बेसिकली अगर पुलिस ऑर्डर के बारे में बात करें तो उनका काम यह होता है कि उनका ही देखभाल करना। IPS officer जो होता है वो फ़ील्ड स्टेट सेक्रेटेरिएट या सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के जो असाइनमेंट्स होते हैं उनसे उनको भी ये निभाते हैं। फ़ील्ड असाइनमेंट में IPS ऑफिसर्स को district या sub-division लेवल पे पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, उनके law and order, उनके क्राइम प्रिवेंशन के काम करना होता है। अब स्टेट सेक्रेटेरिएट असाइनमेंट में IPS officer को क्या करना होता है? IPS officer स्टेट गवर्नमेंट का बहुत सारे डिपार्टमेंट होता है जहाँ पे पॉलिसी फॉर्मुलेशन होते हैं, कोऑर्डिनेशन की काम होते हैं और सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के असाइनमेंट भी IPS officer को सेंट्रल गवर्नमेंट के वेरियस मिनिस्ट्री में पॉलिसी मेकिंग और इंप्लीमेंटेशन के काम करना होता है, specially in the genre of the police service. ठीक है, तो IPS officer की अगर हम रैंक की बात करें तो इस रैंक को हम कुछ स्केल में डिवाइड कर सकते हैं। ये स्केल क्या क्या है उसको हम पहले देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे है junior scale, senior scale, super time scale, फिर इसको कहते हैं above super time scale, above super time scale, above super time scale और उससे भी ऊपर होता है कंटिन्यूअस uh, कुछ एज। ठीक है, ये सारे अबव सुपर टाइम स्केल के अंदर आते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें जूनियर स्केल के बारे में, तो ये जो जूनियर स्केल की बात कर, करे जा रहे हैं, इसमें क्या देख रहे हैं कि ये चार जीरो से लेकर चार साल, मतलब जब आप IPS बन जाते हो, आप एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया, आपने Prelims लिख लिया, Mains लिख लिया, फिर Interview भी क्रैक कर लिया। Interview क्रैक करने के बाद आप जाके अभी लवसना का आपका एक साल में से छह महीना हो गया, आपका आप निश्चित हो गए हो, आप IPS बन चुके हो। और उसके बाद आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल अकेडमी में भी आपका ट्रेनिंग हो गया। होने के बाद आपको पहली बार क्या दिया गया, सेटलमेंट दिया गया, आपको पहली बार आ, जो पोजीशन दिया गया वो है assistant superintendent of police which is ASP. इसमें आप असिस्टेंट सेक्रेटरी मतलब position held under central government, assistant secretary के अंदर आप ये काम करते हो। फिर आपका आता है सीनियर स्केल जो कि पांच से लेकर नौ साल तक होता है। इसमें आप क्या करते हो, इसमें आपका पोजीशन होता है Deputy Superintendent of Police या उसको कहते हैं डीएसपी। ठीक है, ये याद रखना। तो ये जो डीएसपी का पोजीशन है और बाकी जो स्टेट सिविल सर्विस से बना गया जो डीएसपी का पोजीशन है उसमें ये अंतर होता है। यहाँ पे जो डीएसपी पोस्ट होता है वो एडिशनल Superintendent of Police या एडिशनल एसपी के बराबर होता है। मतलब पहले आप ज्वाइन करते हो एज ए ASP, फिर जाके आइदर आप डीएसपी बन जाते हो या एडिशनल एसपी बनते हो। फिर आपके पांच से नौ साल तक जब आप जॉब कर चुके हो, मतलब नौ साल तक आपकी टेन्योर हो चुका है, तब जाके 10 से 15 साल के टाइम पे आप बनते हो एसएसपी, एसपी। देखो अगर बात करें सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस और सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस की और assistant inspector general of police which is called AIG. तो यहाँ पे बात आती है सेकेंड टर्म्स की, और ज्यादा ये भी सुपर टाइम स्केल के ऊपर का टर्म है जो कि है 16 से लेके 24 साल तक। यहाँ इतने दिन तक अगर आप काम करते हो तो आपको जो प्रमोशन मिलता है वो होता है deputy inspector general of police जो कि है डीआईजी, और inspector general of police which is IGP के अंदर। नेक्स्ट बाकी 25 से 30 साल तक अगर आप काम कर चुके हो तो एडीजीपी या additional director general of police के तौर पे आपका प्रमोशन किया जाएगा। सेकंड, अगर फिर और 30 से 33, 30 से लेकर 33 साल तक आपने काम कर चुके हो, आपका जो प्रमोशन मिलेगा वो है DGP या डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। और 34 साल तक आपने काम कर चुके हो, इसीलिए बताया जाता है कि जो बच्चे या जो एस्पिरेंट बहुत ही कम उम्र में ips क्रैक, UPSC क्रैक करके ips में रैंक लाते हैं, वो आराम से DGP तक बन जाते हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। बहुत ही बहुत ही बड़ा ये मुकाम है, बहुत ही हाईएस्ट पोस्ट है, ये बहुत बड़ी है और ये डायरेक्टली कैबिनेट सेक्रेटरी के अंदर आते हैं। ठीक है, ये डायरेक्टली कैबिनेट सेक्रेटरी के अंदर आते हैं। तो ये सिर्फ वो बात नहीं होता कि भाई सिर्फ आईएएस ips बन के आपने बस पुलिस फोर्स ज्वाइन कर लिया। इसमें बहुत सारे आपके सामने क्या आता है, बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज आते हैं। बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ आपके जो चारित्रिक गठन है वो बहुत ही इसको बहुत ही ज्यादा सुचारू बना देते हैं आपको आगे बढ़ने के लिए। तो जब अगर आप सोच रहे हो ips आपको बनना है तो आपको तो ये भी ध्यान में रखना है कि भाई सैलरी कितनी मिलेगी। ठीक है, एक तो पोस्ट तो मिल ही रहा है हमें, तो रेपुटेशन पोस्ट, लोगों में इतना आदर समादर सब कुछ मिल रहा है, लेकिन भाई पैसे कितने मिलेंगे। पहली बात तो ये बोल देती हूँ कि ips हो या आईएएस हो, UPSC के जो लोग होते हैं ना, उनके जो सैलरी होते हैं, सैलरी बस उनको सेविंग्स अकाउंट में रखना होता है, क्योंकि इनको बहुत सारे अलाउंसेस मिलते हैं। और अगर ips की बात किया जाए, क्योंकि ये पुलिस सर्विस के अंदर आता है तो इसलिए इनको 13 मंथ्स के सैलरी मिलते हैं। ठीक है, तो अगर सैलरी की बात किया जाए तो सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार इसको डिसाइड किया गया है। और उसके बाद अगर 5 साल के बाद एक UPSC के IPS ऑफिसर के सैलरी को हम देखेंगे तो हम देख सकते हैं कि रूरल एरिया, अर्बन एरिया या मेट्रो सिटी के अंदर इनके जो सैलरी है उसमें बहुत सारे डिविजनल डिफरेंसेस दिखते हैं। जैसे रूरल एरिया में ये मतलब 1 लाख के आसपास इनको इन हैंड सैलरी मिलता है, अर्बन एरिया में 1,07,000 के पास ये सैलरी होता है और 1,16,000 हो जाता है मेट्रो सिटी के अंदर, क्योंकि जितने बड़े शहर जितने बड़े एरिया उतना ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसी वजह से इनको ये चीज करा जाता है।
अब हमको, हमें एक चीज हमें और भी ऐड करना है यहाँ पे, जैसे मैंने बताया इनके जो हाउस रेंट अलाउंसेस होता है, ट्रैवल अलाउंस होता है, मेडिकल अलाउंसेस होता है, ये सारी चीज इवन ips की ऑफिसर की जो सैलरी होते हैं उनके, उनमें कुछ डिडक्शन करके भी जो पैसे इनको मिलते हैं ये इनफ होते हैं एक ऑफिसर की जिंदगी जीने के लिए अपने फैमिली के साथ। अब जो डिडक्शन होता है उसके अंदर क्या-क्या आता है, उसमें इनकम टैक्स का डिडक्शन होता है, प्रोविडेंट फंड का डिडक्शन होता है, पेंशन का डिडक्शन होता है, ठीक है। अब देखो ips officer बनना बहुत ही एक प्रेस्टिजियस और चैलेंजिंग क्या करियर ऑप्शन है, तो इनके लिए जो कुछ एलिजिबिलिटी की जरूरत होती है वो थोड़ा हम जान ले। लेकिन अगर आपके दिमाग में मनोज शर्मा वाली सिनेमा है या आपको मनोज शर्मा जैसे लोग बनना है, सिंघम बनना है, या आपको कितने सारे तो आपके सामने ऑप्शंस है ना, जिन जो जिन पुलिस ऑफिसर को देख के लगता है कि भाई हम कर सकते हैं इस दुनिया का, मतलब दुनिया को उथल-पुथल हम कर सकते हैं, सोसाइटी को चेंज करना है भाई हम बनेंगे ना, हम पुलिस बनेंगे, तो कैसे बनेंगे, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। पहली बात तो यह है, आप किसी भी फील्ड से, किसी भी, अ, क्षेत्र से आप आराम से अगर आप ग्रेजुएट मतलब स्नातक कर चुके हो तो 100% जाके आप UPSC के लिए एलिजिबल हो सकते हो। अगर आप थर्ड ईयर में पढ़ रहे हो, आप अपने ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हो, तभी भी आप जरूर जरूर इसके लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हो। एज लिमिट की अगर बात करें तो जनरल के लिए 32 इयर्स है अपर एज लिमिट, ओबीसी के लिए 35 इयर्स है, एससी के लिए 37 है, पीडब्ल्यूडी के लिए ये ना 42 होगा, 32 इसमें गलत लिखा है, 42 इयर्स है। यहाँ पे जो जनरल लोग हैं उनके पास 6 अटेम्प्ट होते हैं, जो ओबीसी होते हैं उनके पास नाइन, नौ अटेम्प्ट होते हैं, एससी एसटी के लिए अनलिमिटेड अटेम्प्ट होते हैं, और जो फिजिकली जो वीकर सेक्शन होते हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे 9 अटेम्प्ट दिया जाता है। आईएएस के लिए भी यही चीज को फॉलो करा जाता है, लेकिन ips के लिए और एक चीज को मेंटेन करना जरूरी होता है, क्योंकि पुलिस सर्विस है तो यहाँ पे बॉडी का या आपका जो आई साइट है इसको थोड़ा सा मेंटेनेंस के अंदर रखना होता है। तो वो क्या है, अगर हम, अ, मेल के लिए बात करें, मेल का हाइट मिनिमम होना चाहिए इसको जैसे 165 सेंटीमीटर और एस सी एस टी के लिए 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। देखो इतना डिटेल्स आपको दिया जा रहा है तो इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में भी शेयर कर देना। अगर एक साथ आप सभी को लबासना और सरदार वल्लभ भाई पटेल एकेडमी में जाना है तो जरूर जाना है, इकट्ठा जाना है, ठीक है। तो आप सभी लोग इसको शेयर कर देना ज्यादा से ज्यादा। आपका चेस्ट कितना होना चाहिए, 84, और एक्सपेंशन के थ्रू इसको 5 इंच और मोर होना चाहिए। और आपके आई साइट की अगर बात करें तो डिस्टेंट विजन फॉर गुड आई के लिए ये सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन होना चाहिए और सिक्स बाई ट्वेल्व और सिक्स बाई नाइन होना चाहिए सबसे खराब आंखों के लिए। मतलब ये बात आपको समझ में पड़ेगा कि आपके, आपके आंखों में चश्मा लगा है तो ये विजन आपको करेक्टेड आईज में मतलब अच्छे, अच्छे, अ, विथ योर, अ, जो स्पेक्टिकल्स होता है, चश्मा होता है, चश्मे के साथ आपका सिक्स बाई बारह होना चाहिए, ठीक है। अब सेकंड बात बताएंगे कि फिजिकल फिटनेस के अगर बात करें फीमेल के अंदर, यहाँ पे भी 150 होना चाहिए द हाईएस्ट, मतलब लॉन्गेस्ट, मिनिमम हाइट, और 145 का हाइट दिया, इंच का हाइट, सेंटीमीटर का हाइट दिया गया है for the S C, S T, O B T, O B C, S T, S T के लिए। एस सी और ओबीसी इसमें नहीं आते। इनके जो चेस्ट बताया गया है वो 79 है जो कि मिनिमम है, और 5 इंच एक्सपेंशन के थ्रू, ठीक है। सांस भरने के बाद आपका जब एक्सपेंशन होता है, एक्सपैंडेड चेस्ट में ये 5 इंच मोर काउंट होगा। और इनके भी जो विजन है वो सेम टू सेम रखा गया है मेल के साथ, भाई आंखों का कोई लड़का लड़की नहीं होता, ठीक है। अब अगर आपको बात करें कि आपके नेशनलिटी इंडियन होना चाहिए, आपके एज 21 से लेके 22 साल तक होनी चाहिए, जैसे मैं 32 साल तक होनी चाहिए, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जैसे मैंने बताया कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होने से काम चलेगा। आप कोई भी ऑप्शन, ऑप्शनल पेपर चूज कर सकते हो जो UPSC ने आपको दे रखा है। और इसका, इस, इसको छोड़कर अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन है कि मैं भाई, मुझे भाई तो इंग्लिश नहीं आता तो मैं कैसे पेपर लिखूंगा या लिखूंगी, तो आपके लिए मैं बता दूंगी कि आप हिंदी मीडियम से हो या इंग्लिश मीडियम से हो या भारत के कोई भी भाषा जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आते हैं जिसमें भी आप सावलील हो तो आप आराम से उसी भाषा में अपना पेपर दे सकते हो, ठीक है। मीडियम कोई भी हो सकता है, पेपर जो आएगा वो हिंदी और इंग्लिश में बन के आता है, लेकिन आपका जो आ, पेपर लिखने की जो मीडियम होगा वो आपके चयन करा हुआ भाषा से वो हो सकता है, ठीक है। तो Civil Service Examination की प्रिपरेशन के लिए आपके पास अभी सबसे ज्यादा अच्छा ऑप्शन आ चुका है Endeavour Prep के थ्रू। ये हमारा कोर्स है जिस कोर्स के अंदर मतलब हमारे ये चैनल है जिसके अंदर आपको रेगुलर बेसिस पे सारे जगह के जो इम्पोर्टेंट सिलेबस ओरिएंटेड जितने सारे पढ़ाई है सब कुछ कराया जा रहा है, उसको आप फॉलो अप कर सकते हो हमारे साथ जुड़ के। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इसको शेयर ज्यादा से ज्यादा करिएगा। आपके कमेंट हमारे आंखों पर, आप अपने, अपने जो भी क्वेश्चन है वो कमेंट में लिख सकते हैं। और उसके साथ आपको ये भी बताऊंगी कि हमारे सोशल मीडिया हैंडल पे भी आप जुड़ जाओ ताकि आपको एग्जाम के फॉर्मेट और डिफिकल्टी लेवल का कोई भी प्रॉब्लम आपके सामने आए हम आप तक पहुंच के वो क्लियर कर सके। आपको करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस पे भी फोकस करना है और वो काम भी Endeavour Prep के थ्रू आपको बहुत आसानी से हो जाएगा। तो बेसिकली अगर आपको भी ips बनना है तो ये वीडियो हुआ आपके लिए एक आप बोल सकते हो पथ फाइंडर, जिसमें, जिसको आप देख के आपके दिमाग में और भी कोई डाउट है उसको भी आप कमेंट कर सकते हो, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। लेकिन और जो भी डिटेलिंग्स का क्वेश्चन आपके दिमाग में है वो शायद इस वीडियो से क्लियर हो चुका है, ये मैं आशा करती हूँ। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी को शुक्रिया। दूसरे वीडियो में मिलेंगे आपको और कोई डिटेलिंग्स को लेकर, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care and जय हिंद।